दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ OnePlus 7 & 7 Pro के एक लेटेस्ट अपडेट के बारे में आपको बता दू मैं कि यह जो अपडेट है इसमें OnePlus 7 में बहुत ही मेजर प्रोब्लम जो की इंकमिंग कॉल का जो इंटरफेस होता है वो कहीं न कहीं लेक कर रहा था इससे पहले लेकिन यह जो अपडेट जो मिला है ना गाइस ऑक्षिजन हो एस एलेंड पॉइंट 0.4.1 का लेटेस्ट अपडेट जो भी रिलीस किया है सभी यूजर्स के लिए देखो सबसे पहली बा करने के लिए अपडेट अभी इसक्ति लाइंज किया है दो आपको सबसे पहले यह बता दूं कि इजो अब्डेट है अब ही रिजेंट में कहां product किल फ्सक्राइसा है एक अगर आप ओडेट से तो जाऊई है बोल्ट फोन में सौफटेर अपडेट में चेक किजिए आपको यह अपडेट मिल चुका होगा देखो में चीज़ तो यह कि अभी जो अपडेट है सभी यूजर्स को रिलीज नहीं किया है अगर कुछ लार्जेस्ट बग्स नहीं रहा तो सभी यूजर्स को मिल आएगा वैसे गाइस 44 कंट्रीज में के लिए अगर यह अपडेट देखा जाए तो अभी स्क्रीन पर आप यह देख पाऊगे तो यहां पर कहीना कहीं अगर बात करें अपन इंडिया के अपडेट के लिए तो काफी टाइम हमको थोड़ा तो वेट करना होगा वैसे कंट्रीज अगर अगर कंट्री में रिलीज आ रहे थे हमको वह कहीं नहीं जो इंटरफेश ओर रहा है बक्स में फिक्स होने वाला बैटरी बहुत ज्यादा ड्रैंड कर रही है वह फिक्स होने वाली है और भी ऐसी चोटी बड़ी समस्या है जैसे किसी को गेमिंग को लेगे प्राब्लम आ रही किसी कि जो बैटरी है वो तो चलो उदर भी जल्दी रही है और चार्जिंग की स्पीड है थोड़ी स्लो गई है ऐसी छोटी मुटी माइनर प्रॉब्म तो ठीक है लेकिन जो मेजर प्रॉब्म है अगर वो फिक्स हो जाती तो बहुत अच्छी बात है गाइस देखते इंडिया में कप्त लगाता है और आपकी अपडेट आया है गाइस तो नीचे कमेंट में ज़रू बताना ताकि मुझे भी पता तला है कि मैग्सिम में यूजर्ज को एच अपडेट है रिलीस कर दिया गया है गाइस वीडियो पसंद आता रहेक लाइक करो चैनल को सब्स्राइब भी कर लेना थेंक्यों चीडित कर लेकिम्दित का अाइस पाराणी थाओेजिए.